अगर नरेंदर मोधी के ऊपर आशीरवाद नहीं रहते तो वो एक प्लैटफॉर्म पे चाय बनाते हुए आज देश के प्रधानमंची इनापन इसी तरह अबरहेम लिंकन जो अमेरिका के राष्ट पती थे पहले राष्ट पती उनके साथ में भी ऐसा ही था बेड़ बकरियां चराते चराते उनको फैलो अमेरिकन कहके भाष्ट रहते हैं तो एक बात तै है कि मोधी जी एक प्रतिबाशाली धैर्यवान प्रतिबाशाली और रसस के करमठफन कारे करता रहे है और आज भी धर्म की बात करें तो धर्म के बिना जीवन में कोई चीज नह अगर धरम ना हो तो आदमी पशू हो जाएगा इसलिए अगर नरेंदर मोदी जो है नरेंदर दामोदर मोदी अगर धरम को पालने वला कोई व्यक्ति जीवन में अपने धरम का अनुसरन करता है तो हमेशा सफल रहता है डोहजार उन्नीस में क्या होगा गुजरात में क्या होगा करनाटका में भी राजस्तान में भी तो यह सब अलग बाते है आप पांचवक की नमाज पढ़ती है के नहीं पढ़ती है वो अलग बात है मैं मंदिर जाता हूँ नहीं जाता हूँ यह मेरी धरमिक आस्था है तो अभी यहां पर बीजेपी की स्थीति कैश्ती रहेगी आपने जो कहा के तीन-चार राज्यों के चुनाव आने वाले हैं तेकि मैंने अभी आपको बुला कि भारती जन्यदा परटी पॉसीबल है कि इन चार में से दो स्टेट में अपना जंडा गार दें संघर्ष करना पड़ेगा गुजरात में जीट सकते हैं अगर संघर्ष के साथ में जैसे कुछ दिनों पहले जेटली जीनने कुछ परिवर्तन लाई कुछ न कुछ परिवर्तन और लाने पड़ेंगे क्योंकि आज बयौपारी समाज की बात जब हम करते हैं फरह जी तो आज ब्यवपार करने वाले 67% लोग जो है, मध्यम वरक का ब्यवपारी, उसके उपर का वरक का ब्यवपारी वो गुजराती है, कपड़े का ब्यवपारी, हीरे का ब्यवपारी, सोने का ब्यवपारी, आज बाजार में फेस्टिबल जो हुआ है, वो सूखा गया है, फेस् अभी वो 70,000 रुपे मांग रहा है, इसलिए परिवर्तन अच्छा है, उसके आगे जाकर अच्छे परिणाम हो सकते हैं, मगर आज व्यक्ति जो है वो दुखी है, उस दुखी व्यक्ति को कैसे सुखी किया जाए, इसके लिए मोदी जी को और जेटली जी को कोई ठोस कदम जाना है, ये बात ध्यान से सुन लिजिए, डेफिनेटली हम इन पांचों चारों राज्यों के बविश्य आपकी तरफ आपको जरूर पेश करेंगे, क्योंकि अभी भी कहीं न कहीं भारती ये जन्नतापारटी भी अपने आप में संतुष्ट नहीं है, इलेक्षन कप डिक तो वो भी एक जीत नहीं हार मानी जाती है